आज इंडिया आज का ये एपिसोड आपके लेकर आया है उन भारत वात्यों को जिनका अगनी के साथ चोली दामन का साथ है हमारे आपके जैसे आम लोग अगनी से लोहा लेकर खाथ बन गए हैं जैसे महरूफ खान मारूब भाई आदाब आदाब स्वागत करते हैं आपका शाबाश इंडिया में शुक्रिया आपके बारे में सुना है खत्रों से बेपनाह महबबत है आपका बेशक इसमें कोई शक नहीं आज हमारे शाबाश इंडिया शो में आप क्या करने वाले हैं मैं खत्रों से खेलने जा रहा हूँ कर दाखों करोना लोग इस वक्त आपको टीवी पर देख रहे हैं पुछ कहना चाहेंगे उनसे क्योंने जरूर कोई सोचा था कभी आसमान को चूमेंगे किसी साइकल के सहारे किस्मत ने करवट ली और आज मुंबई में किसी अंजान गली के मोड़ पर मारूफ हाई अपनों के साथ जिन्दगी बाढ़ते रोजी मिलती है लाइट मैन की नौकरी से मगर इंतजार रहता था जिस पल का वो पल आज आ गया उपरवाले के दुआएं और हमारी भी दुआएं आपके साथ में इसलिए मैं तुर इस बात मुझे अपनी जिन्दगी से इसक हो गई इसी बात पर मैं एक साहर सुनाना चाहता हूँ कि इसक करने में वहदत का मज़ा मिलता है अगर इसक सचा हो तो बंदे को खुदा मिलता मुंबई की फिल्म इंडेस्ट्री में एक लाइट मैन का काम करने वाला ये भारत वासी दो वक्त की रोटी कमाने के लिए दिन रात महनत करता है पाई पाई जोड़कर जिन्दगी चलाने वाला ये इंसान अगर कोई शौक रखता है तो वो है खत्रों से के लिए करोप्षा करत vision कि भाई जोड़कर घाटा। जी जी झार जिर्ञार से क्कि ख जोड़कर ज Dazu जाँ हुआ शुआ हुआ जाओ जो magistहां जन्मस Präsident से क्का हुआ है जी जारा महनत जिर्ञारी में कर दो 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 कर अपने मजबूत इरादों की बदौलत महरूफ खान इंजवालों की धड़क को छेल गए शायद इस आग की भवक आप तक ना पहुंची है लेकिन महरूफ भाई के इरादों की भवक तो आप महतूस कर ही रहे हों भारत के सबूत को शाबाश इंडिया का सलाम ये है हमारा इंडिया शाबाश इंडिया के साहस बरे संसार में आप सभी का स्वागत है आज हम पेश कर रहे हैं तहक तेवी आख से खिलने वाले भारत वास्यों को दोस्तों कहते हैं कि मोम बहुत ही कोमल चीज़ है ये मोम अगनी के करीब आता है तो पिखलने लगता है ये कोई नई बात नहीं लेकिन कोमल होने के बावाजूद हम उस पिखलेवे मोम को च्छूते नहीं क्योंकि उसमें होती है गर्म मोम जब पिखलता है तो अपने साथ शामिल कर लेता है अगनी की ठड़क हम उस पिखलतावे मोम को च्छूने से भी कत्राते हैं और अनील कुमार पिखलतावे मोम से ये करता है सबाख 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 आपके वारे में एक बात तो कहनी पड़ी जरू पैनावा अनोखा है आपका आने का स्टाइल भी अनोखा है और ये भी सुनाए कि इनका नाने का स्टाइल ये भी कुछ अनोखा है कः ये ये अल्यजार्ण है मेर अरणे के स्टाइल के इतना क्या अनोखा है आपके ने के स्टाइल के बारगों ऑुर मेरे पास केंडल्स को मैं आपने बॉड़ी को बूजा दूगा तो अक्तर लोग पानी से नहाते है और आज यहाँ पर अनील जी मुम्बतियों के वैक्स से नहाएं यहाँ आप तेयार है जिसा शुरू करें आये होसला अनील जी का जोच्दार ताली अनील जी के लिए कुछ तर्दिखाने की चार सो मुम्बतिया दोस्तों चार सो मुम्बतिया इस कारिक्रम में प्रस्तुत होने वाले सारे प्रयोग निपुंड कलाकारों की खास देखरेग में किये जाएं क्रिपया इन्हें घर पर दोराने का प्रयत में ना करें क्योंकि ऐसा करना आपके लिए खतरनाक साबित हो सकता है कि अब आप बढ़िया निल जी बहुत बढ़िया अब है यह ना क्रिम्त बढ़िया यह ना क्रिम्त बढ़िया क्रिम्सक्वेड़। ता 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 अबसलोलेमास recognizes ता ता ताना दिन ताना देखकर यखीन नहीं होता है कि आपको जरा भी फर्क नहीं बढ़ रहा है इनसान के बदन पे अगर एक मोम का मोम का एक ड्रॉप भी गिर जाए तकलीफ होती है और आप वाके में नार है उससे अगर इनसान चाहिए तो कुछ भी कर सकता है उसके अंदर करने की चाहत चाहिए और मुझे ये चाहत शाबास इंडिया से लिखा है दोस्तो इस पिखल दिवेस नान को देखकर अच्छे से अच्छा इनसान पिखल जाएगा लेकिन इससे धोराने की कोशिश कभी मत कीजिगा इसका अंजाम बहुत खतरनाक हो सकता है चीहां दोस्तो ना मुम्किन कुछ भी नहीं ये है इंडिया शाबास इंडिया नाने के इस सरीके के बारे में मैंने या आपने अनील कुमार के इस कारणामे को देखने से पहले सोचा भी नहीं होगी लेकिन यही तो फर्क है हम में और इन जाबागों ये है तो हमारे जिसे आम भारतवासी पर इनकी सोच आम नहीं सलाम है इस खास हिंडुस्तानी को दोस्तो ऐसा एक और खास इंडुस्तानी आपके सामने पेश होने वाला है अपने कारणामे के साथ व्धून यि जो इतने प्टाखे के भीच मैं आप खडे हैं तो क्या करने वाले अब दस अजारे पटागे जो है जलना चालो हो जाएंगे और बीच में खड़ा रोंगे अब उप्षान जी यह जो कुछ भी आप कर रहे हैं आप अपनी मर्जी से और अपनी इच्छा से कर रहे हैं को विल्कुल अपनी इच्छा से कर रहे हैं इस कारेक्रम में परस्तुत होने वाले सारे प्रयोग अनुभवी कलाकारों की देखरेक में किये जाते हैं। क्रिपिया इन्हें घर पर दोहनाने का प्रयास ना करें। क्योंकि ऐसा करना आपके लिए खतरनाक सावित हो सकता है। आप बीच में अचानक से बीच से भाग कर आगए क्यों है। जो पटागी की जो आग थी वो जाद है इन्हें पहर को लग रही ती और जो बारूद है वो फोर्स से पूरा हंग में अभी फैल रहा है। अभी आपको कैसा लग रहा है। हमें भी गर्व है इस गाउं को भी गर्व है एक साथ हम सब मिलकर बोलेंगे ये हैं इंडिया चाहाश इंडिया। कुछ ही पलों में दस हजार पटाखे धुए में बदल के ये धुए को याँ धुए नहीं था इस धुए में शामिल से उपशांत के पके इरादे और पेजोड साहाथ। आग से खेलने वाले इंज आबाजों के लिए तो यही कहूंगा कि छूले अगर बर्व को तो उसे भाब बना दे या जलाएगी आग इने ये वो दिवाने हैं जो सूरत को भी राख कर दे ये है हमारा इंडिया शाबाश इंडिया में एक बार फिर दिल से स्वागत है दोस जिन्दगी की ज्यादतर शाम में मौत के साथ रूबरू मुलाकात करते वे कुछारती आज की शाम भी जमशेद खान वही करने वाले लगभग 80 फीट की उंचाई से च्छलांग लगाना कोई मामूली बात नहीं है दोस्ते चले मान लेते हैं कि हिम्मत वाला कोई आम आदम आदमी ये कर सकता है लेकिन जिस तरह जमशेद खान इस उंचाई से चलांग लगाते हैं उस तरह चलांग लगाने के बारे में आम आदमी सोच भी नहीं सकता अब अगर हवा रुख बदल लेगी तो शायद ये जमशेद खान की जिन्दगी की आखरी चलांग हो गया है हमा दिखाने की हमारे गुरू है मिश्टक चांद से हैं रहने वाला उने के चुड़े परसे मदब उनके साथ में रहेगी काम सीखाऊ अब दाजी आप हमें बताइए कि आपके शोहर इस तरह का कारणामा रोज करते हैं तो आपके मन में कुछ डर नहीं होता है जी नहीं न शुब कामना है आप दोनों के लिए और फ्रेंज आप सभी के सामने जम्षिर जी है बिलकुल तयार विर आल सेट नाव फर दिस लाइफ रिस्किंग इवेंट बहुर से देखिये शुब के लाईफ इवेंट नहीं होत्ति वह दिसार से बिलकुल चास्पाइब दोनोचाइब लाईबू जमशेटी जो काबर जुड़ा रहे हैं, यह हवाता रुख जानने के लिए किया जाता है कर दो कर दो जाता है कर दो बौल हम सबी की तरफ से आपको बहुत सारी बढ़ाई और शुपकामना है आप फिलाल कैसा महसूस कर रहे हैं थोड़ी बहुत तो ऐसा है कि ऊपर से आने के बाद थोड़ी बहुत सास फूज जाती है महसूस क्या करना है खतरों से खेलना हमारी आदत है वाह इससे कहते हैं मौत से जिन्दगी चुरा ले चमशेद खान शाबाशी कहीं नहीं बलके सदकार के भी हगता है दोस्तों इंदुस्तान में सिर्फ ये एक बंदा है जो ये कारनामा करता है शायद एक दिन ये हुनर भी खत्म हो जाएगा लेकिन अगर कुछ रह जाएगा तो वो है जमशेद खान का नाम और उनके इरादों की जोड़े शाबाश इंडिया इस जाबाश को दिल से सलाम करता है ये है हमारा इंडिया शाबाश इंडिया शाबाश इंडिया बहुत जल सजने जा रहा है भारत के बच्चों के हैरत अंगेज कारनाम हो और अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे में शाबाश इंडिया के मंच तक पहुचने की प्रतिभा है वो हमें जरूर बताई शावाश इंडिया के दर्वाजे हर प्रतेभाशाली बच्चे के लिए हमेशा खुले है हमें इस पते पर लिखिए हमारा पता है शावाश इंडिया जी टीवी पोस्ट वाक्स नमर वन अंधेरी एस्ट मंबाई 40099 इंडिया टीवी सी आप हमें फोन भी कर सकते हैं हमारा फोन नमर है 022-2854-7734 या फिर 2854-7735 या फिर आप हमें इमेल भी कर सकते हैं response at znetwork.com आज पेश हुए किसी भी कारणामे को धोराएगा मत दोस्तों ये जान लेवा थावित हो सकता है हुआ अगले अबसे फिर लाओंगे लाएगे हिंदुस्तानियों के दोते जले जावज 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 लो आवाजित बंगीद भीच यप, भीच्ट ठीचानária